नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से पानीपत में ग्राम सचिव भर्ती परीक्षा के पेपर लीक मामले को लेकर एक बड़ी अपडेट। शिकंजे में सॉल्वर, चौदह लोगों को किया गिरफ्तार। तो साथियों, किन किन लोगों को किया गिरफ्तार वो इस वीडियो में हम बताएंगे, खुलासा करेंगे नाम और पते के साथ, इसलिए वीडियो को बीच में स्किप मत करना, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक शेयर भी करना। तो बिना देर लगाए करते हैं साथियों वीडियो शुरू अब। तो साथियों, पूरी खबर इस प्रकार है। शिकंजे में सॉल्वर, पानीपत में ग्राम सचिव भर्ती परीक्षा का पेपर लीक और सॉल्व कराने में चौदह गिरफ्तार। और ये तस्वीर में दिखाई देते आपको पुलिस के शिकंजे में वो सॉल्वर और इस पेपर से जुड़े आरोपी। तो पानीपत पुलिस की गिरफ्त में ग्राम सचिव के पेपर का लीक व सोल्व कराने के प्रयास के आरोपी आपको पुलिस के आगे दिखाई देते शिकंजे में कसे हुए। पानीपत के समालखा स्थित पैराडाइज स्कूल में सक्रिय था गिरोह। अट्ठारह मोबाइल, दो लैपटॉप, एक प्रिंटर, ब्लूटूथ व चार कारें बरामद हैं। और पानीपत पुलिस ने हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से आयोजित जो ग्राम सचिव की परीक्षा का पेपर लीक और सोल्व कराने वाले गिरोह के चौदह सदस्यों को गिरफ्तार किया है। आरोपी रविवार को समालखा स्थित पैराडाइज स्कूल में पेपर सोल्व करवाने की फिराक में थे। पेपर की फोटो लीक होने की से पहले ही पुलिस ने स्कूल मालिक और उसके बेटे और सॉल्वर सहित चार को दबोच लिया। पूछताछ के बाद पुलिस ने दस और लोगों को गिरफ्तार किया। पुलिस सभी को कोर्ट में पेश करके रिमांड लेगी। आरोपियों की संख्या बढ़ सकती है। और साथियों, ये सॉल्वर गैंग की जानकारी देते एसपी शशांक व एएसपी पूजा वशिष्ठ आपको फोटो में दिखाई देते हुए। एसपी शशांक ने बताया कि ग्राम सचिव की परीक्षा में सॉल्वर गैंग के सक्रिय होने की सूचना मिली थी, जिस पर समालखा थाना पुलिस, सीआईए समालखा और सीआईए टू ने रविवार को पहली शिफ्ट के दौरान समालखा की हथवाड़ा रोड स्थित पैराडाइज स्कूल में छापा मारा और पुलिस को एक युवक संदिग्ध लगा। पूछताछ में युवक ने अपना नाम राहुल बताया। एमएससी पास युवक पर एडमिट कार्ड भी था। युवक ने बताया कि वह सोनीपत के गांव गढ़ी केसरी का है और उसे स्कूल के मालिक जगदीप व उनके बेटे अनुज ने पेपर सॉल्व करने के लिए बुलाया है। पेपर सॉल्व होने के बाद वह सिवा का राजेश आंसर की की को अंदर पहुंचाता, लेकिन इससे पहले वह पकड़ा गया। इसके अलावा पानीपत के वैभव व सोनीपत के देवेंद्र को भी पेपर सॉल्व व लीक करने के लिए बुलाया गया। पुलिस ने राहुल, जगदीप, अनुज और राजेश से पूछताछ की। इसके बाद पूरे गिरोह का खुलासा हुआ। आरोपियों से पूछताछ के बाद पुलिस ने 10 और लोगों को गिरफ्तार किया। आरोपियों से 18 मोबाइल, 2 लैपटॉप, 1 प्रिंटर, 2 वायरलेस ब्लूटूथ व 4 कारें बरामद हुई। तो साथियों, इनकी गिरफ्तारी हुई है। राहुल पुत्र रामबीर निवासी गांव गढ़ी केसरी सोनीपत, जगदीप पुत्र राम सिंह निवासी गांव गढ़ी केबल पानीपत, अनुज पुत्र जगदीप निवासी गांव गढ़ी केबल पानीपत, राजेश पुत्र सत्यवान सिवाह पानीपत, वैभव पुत्र महेश किशनपुरा पानीपत, पुष्पेंद्र पुत्र जगबीर रोहतक, अनुज पुत्र खजान सिंह रोहतक, सजीत पुत्र सुरेश रोहतक, अमन पुत्र धर्मपाल रोहतक, विश्वजीत पुत्र जगबीर रोहतक, सुनील पुत्र साहब सिंह रोहतक, अंकित पुत्र विजेंद्र रोहतक, दीपक पुत्र भगवान सिंह रोहतक, देवेंद्र पुत्र कुंवर भाल सोनीपत। तो साथियों, हिसार पुलिस, हिसार के बाद सक्रिय हुई पानीपत पुलिस और एसपी शशांक कुमार सावन ने बताया कि ग्राम सचिव की परीक्षा के दौरान हिसार में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के साथ नकल करवाने वाले गिरोह पकड़ा गया। इस गिरोह से ही पानीपत में पेपर सॉल्व और लीक करवाने का इनपुट मिला। डीजीपी मनोज यादव पूरे ऑपरेशन की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। तो साथियों, 10 लाख में सौदे की चर्चा हुई। पैराडाइज स्कूल में ग्राम सचिव की परीक्षा कराने के लिए एक परीक्षार्थी से 10 लाख रुपए में सौदा होने की चर्चा है। परीक्षार्थी को 5 लाख रुपए पहले और 5 लाख रुपए परीक्षा के बाद देने थे। हालांकि अभी पुलिस रुपयों को लेकर कुछ नहीं बोल रही। तो साथियों, ये खबर हम दैनिक भास्कर के अनुसार दे रहे हैं। जिले के 63 केंद्रों पर हुई थी परीक्षा। ग्राम सचिव की परीक्षा के लिए जिले में कुल तिरसठ केंद्र बनाए थे। इनमें से 15 के केंद्र समालखा के थे। शनिवार और रविवार को दो दो शिफ्टों में हुई थी परीक्षा और 12,290 परीक्षार्थी पंजीकृत थे। सॉल्वर को बताते थे फोर्थ क्लास कर्मचारी। पुलिस ने बताया कि आरोपी केंद्र संचालक परीक्षा में नकल कराने के लिए परीक्षा से पहले ही सॉल्वर को फोर्थ क्लास कर्मचारी के रूप में रख लेते थे, ताकि सॉल्वर को परीक्षा के दौरान सेंटर पर रखा जा सके और किसी को शक न हो। तो साथियों, ये थी आज की इस शिक्षा जगत से जुड़ी, इस ग्राम सचिव के पेपर से जुड़ी अपडेट। इसी प्रकार की हर शिक्षा जगत से जुड़ी अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर करना। तो साथियों, आज की इस वीडियो में इतना ही। जल्द मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।